हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे 10 साल पुराने गाड़ी का एक इंटीरियर cleaning देखेंगे। उसमें वो क्लीन करने से पहले हमको हमारे जो भी कार में जो जो पार्ट्स लगे हुए जैसे चार्जर, ये सबको हटा देना है, क्लीन करने में थोड़ा ईजी हो। cleaning करने के लिए ये दो चीज़ हम यूज़ करने वाले हैं, एक ये cleaning के लिए फोमिंग है और ये है polish. और पहले हम लोग Dashboard क्लीन करने वाले हैं। Dashboard क्लीन करने के बाद जो डोर पैनल्स है प्लास्टिक के वो क्लीन करेंगे। उसके बाद अगर foam बचता है तो फिर सीट्स पे यूज़ करेंगे और पिलर पे यूज़ करेंगे। कुछ टाइम के बाद आपको ये इंटीरियर cleaning करवाना ही पड़ता है, क्योंकि ये टाइम टू टाइम गंदा हो जाता है। जैसे आपके घर में पेट्स है या आपके कार में कोई खाते पीते हैं तो उसके चक्कर में भी थोड़ा गंदा हो ही जाता है। जब आप वॉशिंग के लिए जाते हैं तो वहाँ पे जो लोग होते हैं वो यहाँ पे वॉश कैसे करते हैं, एक गीले कपड़े से पूरा Dashboard, आपका सीट कवर ऐसे पोंछ देते हैं और उसके बाद उसी पे polish मार देते हैं। तो उससे क्या होता है, जो गंदा रहता है वो ठीक से निकला तो रहता नहीं है, वो polish मारते हैं ऊपर से और वो polish उस पर और चिपक जाता है, उससे और प्रॉब्लम हो जाता है। वो टाइम के बाद वहाँ पे एक लेयर जमने लग जाता है। उसको क्लीन करने के लिए हमको ये foam यूज़ करना है। थोड़ा ठीक से क्लीन करेंगे तो एजेस पे भी जो भी दाग होंगे वो सब निकल जाएंगे। अगर आपका म्यूजिक सिस्टम खुलता होगा तो उसको खोल लीजिए। बाई चांस इसमें वो लिक्विड foam चला गया तो प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए मेरा तो खुलता है, इसलिए मैंने ये खोल दिया है। और जिनके में डिस्प्ले होगा उसमें क्या करिए, जिस जिस एज पे गैप रहता है ना, उस गैप पे आप टेप मार लीजिए। वो जो चौड़ा वाला टेप रहता है ना, वो मार लीजिए तो सेफ रहेगा आपका डिस्प्ले। इसको हम सबसे पहले Dashboard पे स्प्रे करेंगे और इसको मारते वक्त आप ध्यान दीजिएगा कि ये आपके आँख में और नाक में ना जाए। उसके लिए हमें ये एक माइक्रोफाइबर क्लोथ लगेगा और इसको हमें पूरे Dashboard पे स्प्रे करना है और थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। इसको स्प्रे करने से पहले आप शेक कर लीजिए, इसका खोल के इसको यहाँ पे पूरा स्प्रे मार देना है। आपको दिखाता हूँ कैसे आपको स्प्रे करना है। एक लेयर स्प्रे करना है बस। ये आपको ठीक से पूरा स्प्रे करना है जहाँ पे आपको लगता है कि कर सकते हैं। अभी स्टीयरिंग पे भी करना है और यहाँ पे जो थोड़े पैनल्स हैं यहाँ पे भी, और ये जो सेंटर वाला जो कंसोल है एसी के साइड वाला, वहाँ पे थोड़ा मार देते हैं। और ये साइड वाले पैनल्स भी मारने हैं। फिर नीचे आपको दिखाता हूँ थोड़ा नीचे। अभी साइड का ये वाला जो पैनल है ये भी मारना है।
तो अब ये स्प्रे कर लिया और थोड़ी देर इसको छोड़ने के बाद एक माइक्रो फाइबर क्लोथ लेके इसको रब करना है थोड़ी देर तक। आपको दिखाता हूँ अभी रब कैसे करना है। आपको अच्छे से रब करना है आपको ये। अगर जो कॉर्नर्स होंगे कॉर्नर्स के लिए आप ब्रश यूज़ कर सकते हैं। अभी सेंटर कंसोल को थोड़ा ठीक से यहाँ पे एसी वेंट के इधर थोड़ा रब करना है ठीक से। और यहाँ पे जो थोड़े गैप्स रहते हैं ना उसमें ज़्यादा गंदगी रहता है, तो उसको आप ठीक से क्लीन कर सकते। एसी वाले में भी क्योंकि आप ज़्यादा टच करते हैं उसको, तो उसको भी ठीक से। और जब भी ये ज़्यादा गंदा हो जाएगा तो इसको आपको एक बार पानी में वॉश कर लेना है, गंदगी थोड़ा निकल जाएगा उससे। यहाँ नीचे थोड़ा गैप्स है, एसी वेंट, यहाँ पे स्विच से थोड़ा इसको कॉर्नर पूरा जब स्प्रे मार के आपका क्लीन करके हो जाएगा, एक सूखे फाइबर क्लोथ से आपको पूरा एक बार रब करना है, जो भी इस पर रेसिड्यू बचा होगा थोड़ा उसको सब ठीक से क्लीन करना है। अब जो ये चारों डोर के जो पैनल है इस पर हमको स्प्रे करना है, सेम जैसे हमने Dashboard पे किया था, आपको बताता हूँ। और आपको ज़्यादा देर ना इस स्विचेस पे स्प्रे नहीं करना है, मतलब एक बार स्प्रे मार के छोड़ देना। और इधर तो जैसे मारना है वैसे मारिए। यही रियर डोर पे भी सेम स्प्रे करना है अभी। अब इसको स्प्रे कर दिया है, अब इसको इस कपड़े से रब करना है पूरे डोर पैनल को। ये हो गया। अब नेक्स्ट तीन डोर जो बचे उसको करते हैं।
अब ये foam थोड़ा बच गया है तो सोचा कि ये सीट्स पे भी स्प्रे करके पूरा उसको ख़त्म कर देते हैं, मतलब जहाँ जहाँ लगेगा तो इस सीट्स पे स्प्रे करते हैं। ये नीचे का एरिया भी तो वहाँ थोड़ा मार देंगे, इधर थोड़ा। अब इस साइड से मारता हूँ। अब स्प्रे करने के बाद इसको रब करना है। ये साफ़ करते करते आप ये सबको भी थोड़ा रब कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादा स्प्रे बचता नहीं है, तो इसी स्प्रे को यहाँ पे यूज़ कर लीजिए आप। जैसे यहाँ पे एक थोड़ा थोड़ा जगह है जहाँ पे आप ज़्यादा पैर रखते हैं ना, तो वहाँ पे ज़्यादा गंदगी हो जाता है। जैसे ये सब पार्ट, इसको भी कर लीजिए, क्योंकि वो बाद में स्प्रे बचता नहीं है उस करने के लिए। इसको खोल के आप ठीक से कर सकते हैं। थोड़ा सा स्प्रे बच गया है तो ये दोनों पिलर पे और जो थोड़े थोड़े फाइबर पार्ट्स होते हैं उस पर यूज़ करके इसको ख़त्म कर देंगे। इसको अब रब करते हैं। बी पिलर का जो ये प्लास्टिक पार्ट है इसको ही स्प्रे करेंगे, क्योंकि यहाँ पे ना नीचे पैर लगता रहता है तो ये ज़्यादा गंदा होता है, तो इसको भी थोड़ा जो बचा स्प्रे इस पर यूज़ कर लेंगे। पूरा foam मार के तो पूरा हो गया है। अब ये इसको polish मारेंगे पूरे Dashboard में और पूरे प्लास्टिक वाले पार्ट में। इसके साथ एक हमें foam मिलता है और एक ये, इसको इस कपड़े में थोड़ा डाल के यहाँ पे पोंछ देना। जो जो फेडेड पार्ट है उस पर आप ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। और ये polish क्लीन करके ही फ़ायदा है, मतलब सीधा मतलब गंदगी पे सीधा आप polish मार रहे हैं तो वो कोई फ़ायदा नहीं है, वो और जमा देगा आपका गंदगी।
अब आप देख रहे हैं आफ्टर cleaning का व्यू। Dashboard देखिए और सीट कवर्स देखिए, अब सीट्स देखिए और अब डोर पैनल्स भी देखिए। आप यही काम अगर बाहर कराते हैं तो आपको 1000 से 1500 के बीच में लग जाएगा।